नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अश्विनी मंगल और आप सभी का astro Tak पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, astro Tak चैनल एक बहुत ही खास चैनल है जो कि आपका अपना चैनल है। इस चैनल से जुड़ सकते हैं आप। आप सभी को Diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, Diwali एक बहुत ही शुभ दिन होता है, इसलिए 71 टोटके हम आपको बता रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हमने 24 टोटके आपको बताए थे, ये सेकंड पार्ट है, इसमें भी 24 टोटके आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले मुहूर्त की बात कर लेते हैं। शाम को पांच बज के तीस मिनट से शुरू होके लगभग सात बज के पच्चीस मिनट तक का होगा शुभ मुहूर्त। इस शुभ मुहूर्त में आप पूजा अर्चना करें। और मुझसे यदि आप डायरेक्ट बात करना चाहते हैं या किसी भी प्रश्न को पूछना चाहते हैं तो आप w w w dot astro tak dot com पर लॉग ऑन कर सकते हैं। तो 25वें उपाय की बात कर लेते हैं। कोर्ट कचहरी व मुकदमे में विजय प्राप्ति के लिए यदि आप सच्चे हैं और चाहते हैं कि आप जीतें तो Diwali वाले दिन आप लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करें और फिर बगलामुखी देवी की पूजा आराधना करें, जरूर जीत आपकी होगी। बात करेंगे 26वें उपाय की। नौकरी में प्रमोशन व राजनीति के लिए आप चाहते हैं कि विजय प्राप्त करना, तो Diwali के दिन एक माला सफेद की ले लें और इस माला के साथ में मंत्र का जाप करना है। ओम आदित्याय नमः, इस मंत्र का जाप करें, इससे बहुत जल्दी लाभ होगा। 27वें उपाय की बात कर लेते हैं। मीडिया क्षेत्र में मॉडलिंग के लिए या फिर फिल्म के क्षेत्र में अपार सफलता के लिए Diwali वाले दिन मंत्र का जाप करें। ओम राधे कृष्णाय नमः, इस मंत्र का जाप करने से विशेष लाभ होगा। अट्ठाईसवें अट्ठाईसवें उपाय की बात कर लेते हैं। शत्रुता को मित्रता में बदलने के लिए Diwali वाले दिन भोजपत्र पर लाल रौली से शत्रु का नाम लिखकर शहद की शीशी में डुबो देना चाहिए। 29वें उपाय की बात कर लेते हैं। विद्या प्राप्ति हेतु विद्या के लिए आप एक पाव कच्चा दूध सिर से आप 3 बार उल्टा घुमाकर मिट्टी के बर्तन में डालें और फिर काले, लाल या किसी भी रंग के कुत्ते को आप वह दूध पिला दें। Diwali वाले दिन ऐसा करने से बहुत जल्दी लाभ होगा। 30वें उपाय की बात कर लेते हैं। लक्ष्मी वृद्धि के लिए Diwali वाले दिन नए मकान में प्रवेश द्वार पर आप कोड़ियों का तोरण द्वार लटका दें, इससे आपकी ऊपरी बाधाएं दूर होंगी, नजर दोष भी दूर होगा और लक्ष्मी की वृद्धि भी होगी। बात करेंगे 21वें उपाय की। मांगलिक दोष दूर करने के लिए Diwali वाले दिन गणपति जी के हाथी दांत की पूजा आराधना करें। इससे मंगलिक दोष दूर होता है, आर्थिक संपन्नता बढ़ती है और हम अपने कार्यों को बहुत अच्छी तरह से कर पाते हैं। बत्तीसवें उपाय की बात कर लेते हैं। आधे सिर में यदि दर्द होता है तो ऐसे में बारह काली मिर्च लें, बारह पत्तियाँ नीम की लें और बारह चावल के दाने लें, यानी कि अक्षत। इनको सिलवट्टे पर तीन या चार बूंद पानी की मिलाकर आप दवाई बना लें। Diwali वाले दिन सूर्योदय से पूर्व पाँच मिनट तक इस दवा को सूंघे। बारह दिन तक इस प्रयोग को करने से आधा सिर दर्द हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। बात करेंगे तैंतीसवें उपाय की। नौकरी व प्रमोशन प्राप्त करने के लिए तथा अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए Diwali वाले दिन माता पिता को आप शिव और पार्वती जानकर उन्हें बिठा दें और उनके चारों ओर आप हाथ में पुष्प लेकर चक्कर लगाएँ। तीन चक्कर लगाएँ कम से कम। स्वयं को गणेश जी का रूप समझकर आप उनके चारों ओर चक्कर लगाएँ और उनके चरणों में वह पुष्प चढ़ा दें। नौकरी प्राप्त करने का, प्रमोशन प्राप्त करने का और विद्या प्राप्त करने का यह बहुत सरल तरीका है। Diwali वाले दिन इस उपाय को करने से बहुत जल्दी लाभ होता है। बात करेंगे चौंतीसवें उपाय की, मोटापा कम करने के लिए। आजकल सभी लोग अपना मोटापा कम करना चाहते हैं, तो Diwali वाले दिन आपने रांगे की एक अंगूठी धारण करनी है। दाहिने हाथ में बड़ी उंगली में आप रांगे की अंगूठी Diwali वाले दिन धारण करें। ऐसा करने से मोटापा कम होगा और चर्बी कम होगी। बात करेंगे पैंतीसवें उपाय की। आप चाहते हैं कि ग्राहक अधिक आएँ और दरिद्रता दूर हो, तो उसके लिए Diwali वाले दिन आपने इस उपाय को करना है। शाम को दाएँ हाथ में साबुत सुपारी और तांबे का सिक्का अपने पीपल के पेड़ के नीचे रख देना है। अगले दिन उसी पीपल के एक पत्ते को आपने लाकर रौली से उस पत्ते पर श्रीम लिखना है और अपनी गद्दी के नीचे रख लें या फिर अपनी सेफ में रख लें। ग्राहक आपके पास में अधिक आएँगे और दरिद्रता दूर हो जाएगी। बात करेंगे छत्तीसवें टोटके की। टोने टोटके से मुक्ति प्राप्त करने के लिए तो बहुत सारे लोग होते हैं जो दूसरों के ऊपर टोना टोटका करते हैं, तो इनसे बचने के लिए Diwali वाले दिन ओम गन गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करना है। काले घोड़े की नाल का छल्ला आपने बनवा लेना है। तो कृतिका नक्षत्र के दिन, जिस दिन जिस दिन भी कृतिका नक्षत्र आए, उस दिन अपने घर के प्रवेश द्वार पर आप यू के आकार का इस काले घोड़े की नाल को आपने लगा देना है, या छल्ला अगर बनवाया है तो मिडिल फिंगर में धारण कर लेना है। ऐसा करने से टोने टोटके दूर होंगे और आप अपने कार्यों को कर पाएंगे। सैंतीसवें उपाय की बात करते हैं। आर्थिक लाभ प्राप्त करने के लिए पीतल के लोटे में जल व गाय के दूध को मिलाकर आप शुक्ल पक्ष में सराहने के नीचे रखकर सो जाएं। प्रातः यह दूध मिश्रित जल पीपल के वृक्ष पर आप श्रद्धापूर्वक चढ़ा दें। ग्यारह दिन इस उपाय को करना है। Diwali वाले दिन से इस प्रयोग को शुरू करें, आर्थिक लाभ निश्चित होगा। बात करेंगे अठतीसवें उपाय की, नौकरी प्राप्त करने के लिए और व्यापार में लाभ के लिए। Diwali वाले दिन पीतल के लोटे में गंगा जल भरकर चांदी व सोने का धातुएं मिलाकर सिर के ऊपर से आपने नॉर्थ ईस्ट के स्थान पर इसको रख देना है। ओम गंगाधराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। ग्यारह बार इस जाप को करें आप, ऊपरी बाधाएं दूर होंगी और धन की वृद्धि जरूर होगी। नौकरी के नए नए अवसर मिलेंगे और व्यापार में भी लाभ होगा। तो इस प्रकार इन उपायों से बहुत जल्दी लाभ होता है। आपको श्रद्धापूर्वक इन उपायों को करना है। उनतालीसवें उपाय की बात करते हैं। घुटनों के दर्द और वायु विकार को दूर करने के लिए Diwali वाले दिन शुद्ध पेट्रोल लेकर दोनों हथेलियों के बीच में आपने वह पेट्रोल लगा लेना है। उसके बाद दोनों घुट-, घुटनों पर अप-, अपनी हथेलियों से मलेंगे। ग्यारह बार पूजा आराधना करते हुए आपने अपने घुटनों को मलना है। चालीस दिन के अंदर अंदर घुटने आपके ठीक होने लगेंगे, दर्द ठीक होने लगेगा, वायु विकार दूर हो जाएगा। और मंत्र का जाप करना है, नासे रोग हरे सपीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। इस मंत्र का जाप करते हुए आपने पेट्रोल वाली हथेली अपने घुटने पर मलनी है। बात करेंगे चालीसवें उपाय की। पढ़ाई में एकाग्रता, ऊपरी बाधाओं को दूर करने के लिए और मुक्ति, ऊपरी बाधा से मुक्ति प्राप्त करने के लिए, स्वास्थ्य लाभ के लिए इस उपाय को करना है। Diwali वाले दिन हनुमान मंदिर में जाकर सिंदूर का चोला चढ़ाएं और मंदिर के ऊपर एक झंडा जरूर लगाएं, लाल रंग का झंडा लगाएं। झंडे के बीच में सिंदूर से लिखें श्री राम तथा नीचे सिंदूर से लिखें बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरु कलेश विकार। पढ़ाई में एकाग्रता बढ़ेगी, ऊपरी बाधाएं दूर होंगी और आप अपने कार्यों को बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे। स्वस्थ लाभ भी प्राप्त हो पाएगा। बात करेंगे इकतालीसवें उपाय की।
ऊपरी बाधा को दूर करने के लिए Diwali वाले दिन घर में देवी का चित्र अपने सामने लगाएं। प्रातः सुबह सुबह लाल वस्त्र की ज्योति जलाने से शीघ्र विवाह होता है, व्यापार में विशेष लाभ होता है और ऊपरी बाधा दूर हो जाती है। बात करेंगे बयालीसवें उपाय की, स्वास्थ्य हानि दूर करने के लिए। स्वास्थ्य हानि हो रही है, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, फौरन रोगी के वजन के जितना आप पहाड़ी नमक ले लीजिए तथा सतनाजा, इन दोनों चीजों को बहते पानी में बहा दीजिए। पानी वाले ग्यारह नारियल रोगी के सिर से लेकर पैर तक तीन बार उल्टा घुमाइए। नारियल को रोगी के सामने ही जमीन पर फोड़ दीजिए। नारियल के जो टुकड़े होंगे उन्हें बहते हुए जल में प्रवाह कर दीजिए। इस प्रयोग को यदि Diwali वाले दिन कर सके तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत जल्दी लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे तरतालीसवें उपाय की। फोड़े फुंसी कई बार काफी परेशान करते हैं या फिर कोई घाव हो तो इसका रामबाण इलाज, Diwali वाले दिन दही को तांबे के बर्तन में आपने इस चम्मच से ऐसा घोटना है, ऐसा इतना ज्यादा घोटना है कि उसका हरा रंग हो जाए। इस दवा को गंज पर लगाएं, शीघ्र बाल आने लगेंगे। फोड़े फुंसी पर लगाएं, फोड़े फुंसी ठीक होंगे। घाव पर लगाएं, घाव ठीक होगा। यह बहुत ही अच्छी दवा है, इसे आप आजमा के जरूर देखें। और Diwali वाले दिन इस उपाय को करने से विशेष लाभ होता है। चवालीसवें उपाय की बात करते हैं। गंजापन व बाल झड़ना दूर करने के लिए Diwali वाले दिन से शुरू करना है। पत्ता गोभी के रस को सिर पर मालिश करें, गंजापन दूर होगा, बाल झड़ना, बाल गिरना आदि रोग ठीक होंगे। बात करेंगे पैंतालीसवें उपाय की। संतान प्राप्ति के लिए विवाह के पश्चात यदि संतान नहीं हो रही तो Diwali वाले दिन दुर्गा मां की पूजा आराधना करें। मंत्र का जाप करना है। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे स्वार्थ साधिके शरणै त्र्यंबकै गौरी नारायणी नमस्तुते। इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र के जाप से विशेष लाभ होगा, संतान उत्पत्ति जल्दी हो सकेगी। छियालीसवें उपाय की बात करते हैं। चुनाव जीतने के लिए, राजनीतिक जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए Diwali वाले दिन गणेश लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करनी है। गणेश लक्ष्मी जी को तिलक लगाना है और फिर वह तिलक अपने आप को भी लगाना है, अपने माथे पर तिलक लगाना है।
जब भी कभी चुनाव प्रचार के लिए, चुनाव के किसी कार्य के लिए जाएं, इस तिलक को आप जरूर लगाएं। ये विजय तिलक है, इसको लगाने से आपकी जीत जरूर होगी। कुमकुम वाला यह विजय तिलक आप जरूर लगाया करें, पूजा आराधना जरूर किया करें। नॉर्थ ईस्ट की तरफ गणेश जी को नमन करके ही घर से निकलें। बात करेंगे सैंतालीसवें उपाय की। आर्थिक लाभ व प्रॉपर्टी के काम में लाभ के लिए Diwali वाले दिन लाल चंदन गुलाब के चार फूल लें, चार साबुत सुपारी लें, रौली में रंग कर लाल कपड़े में बांधकर उत्तर दिशा में तिजोरी में रख दें। सेफ या फिर लॉकर में भी रख सकते हैं। गंगा जल के छींटे इसे अवश्य दें, ऐसा करने से विशेष लाभ होगा। बात करेंगे अड़तालीसवें उपाय की। पागलपन व उन्माद रोग दूर करने के लिए Diwali वाले दिन से शुरू कर सकते हैं आप। 100 ग्राम से 200 ग्राम तक गोमूत्र छान कर प्रतिदिन प्रातःकाल 30 दिन तक पीने से निश्चित रूप में आप ठीक होंगे, या जो व्यक्ति भी रोगी है उसे आप पिलाएं, वह ठीक होगा। तो दोस्तों, मुझसे यदि आप किसी भी तरह का कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो www.astrotak.com पर लॉग ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, और कुछ और नए टोटकों के लिए आप अगली वीडियो जरूर देखें। आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।